नमस्कार दोस्तों, मैं Rajendra Choudhary अपने यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत करता हूं। देखो अपन ज्योमेट्री पढ़ रहे थे, ज्योमेट्री में आठ क्वेश्चन कर लिए थे, line and angle की पूरी डेफिनेशन बता दी थी। आज देखो नौवां क्वेश्चन करेंगे। क्वेश्चनों की प्रैक्टिस आपको करनी है। आठ क्वेश्चन तो मैंने करवा दिए और जो भी जितने क्वेश्चन बचे हैं अपने प्रीवियस ईयर में आए हुए, नए बनाए हुए, वो पूरे क्वेश्चन में यहाँ पे करवा दूंगा। आपको केवल प्रैक्टिस करते रहना है, ठीक है। तो देखो दसवें नंबर का क्वेश्चन, नौवां नंबर का ही चलेगा अपने। ये 130 डिग्री दे रखा है, ये 110 डिग्री दे रखा है, थीटा का मान पूछा है और दे रखा है पी क्यू समांतर है एस टी के, ये वाली रेखा इसके समांतर है, ठीक है। अब देखो इसको कैसे करेंगे। मैंने क्या बताया था, ऐसे क्वेश्चनों को करने के लिए इनकी एक ट्रांसवर्सल लाइन होनी चाहिए, तभी ये क्वेश्चन सोल्व हो सकते हैं। तो ट्रांसवर्सल कैसे बनाएंगे अपन, देखो कैसे बनाते हैं ट्रांसवर्सल। ये समांतर है, ये समांतर है, अपन इनके समांतर एक रेखा खींच लेते हैं, इन दोनों के समांतर। देखो ये 110 है, तो ये यहाँ से यहाँ तक पूरा एकांतर कोण प्रॉपर्टी से कितने का हो गया, 110 का। कितने का हो गया, 110 डिग्री का, ठीक है। इसको आगे बढ़ा लेते हैं, ये 130 है तो ये कितने का रह गया, 50 डिग्री। कितने का, का रह गया, 50 डिग्री का। अब देखो ये 50 डिग्री का है, तो ये वाला कोण एकांतर कोण प्रॉपर्टी से यहां से यहां तक का कोण कितने का हो जाएगा, 50 डिग्री का। पूरा 110 है, 110 में से 50 गया तो कितना बच गया, 60 डिग्री। यही आंसर है। थीटा का मान कितना आया, 60 डिग्री। उतारो इस क्वेश्चन को, अच्छा क्वेश्चन है ये, एनसीईआरटी से लिया मैंने, ठीक है। देखो दसवां क्वेश्चन, तीन समांतर रेखाएं दे रखी है अपन को।
ठीक है, ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया, ये डी हो गया और ये ई हो गया, ये एफ हो गया। और दे रखा है अपन को, देखो A B, A B parallel to C D parallel to E F, ये तीनों रेखाएं क्या दे रखी है, समांतर। और दे रखा है E A perpendicular to A B, ये ई ए है ना, ए बी पे परपेंडिकुलर है, मतलब ये कोण कितने का है, नब्बे डिग्री का। कितने का हो गया ये, नब्बे डिग्री का। ठीक है, और दे रखा है कोण बी ई एफ, कोण बी ई एफ ये कितने का दे रखा है, पचपन डिग्री का, ये पचपन का दे रखा है ये वाला कोण। अब देखो यहाँ पे एक्स दे रखा है, ये अपना वाई हो गया और ये जेड दे रखा है ये वाला। पूछा है find X Y Z, find X Y Z, X Y Z निकालना है। देखो यहां से ये समांतर है, ये पचपन का है तो एकांतर कोण प्रॉपर्टी से ये पचपन का हो जाएगा। कितने का हो गया, पचपन का। एक सीधी रेखा पे एक सौ अस्सी बनता है, एक सौ अस्सी माइनस पचपन कितना बच गया, एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस डिग्री। एक्स का मान क्या आ गया, एक सौ पच्चीस। देखो वाई का भी ऐसे ही आ जाएगा, ये भी क्या हो जाएगा, पचपन। क्या हो गया, पचपन। एक सौ अस्सी में से पचपन गया तो कितना रह गया, एक सौ पच्चीस डिग्री। ठीक है, अब देखो जेड कैसे निकालेंगे, ये एक त्रिभुज हो गया अपना ये वाला, इसमें ये नब्बे है, ये पचपन है, तो जेड देखो एक सौ अस्सी माइनस नब्बे प्लस पचपन, ठीक है, तो ये कितने डिग्री का आ जाएगा, पैंतीस डिग्री का। यही आंसर है। उतारो दसवें नंबर के क्वेश्चन को। ऐसी आकृति दे रखी है, यहाँ से ये ऐसे दे रखा है, इसको ए, ये हो गया बी, ये हो गया सी, ये हो गया डी, ये ई मान लेते हैं, ये एफ हो गया। ठीक है, ये तीस डिग्री दे रखा है, ये एक सौ पचपन दे रखा है।
ठीक है, और दे रखा है A B parallel to E F parallel to C D, ठीक है, और ई सी डी पूछा है अपन को, ये वाला पूछा है, थीटा मान लेते हैं इसको, find E C D, E C D find करना है अपन को कौन। देखो कैसे करेंगे, ट्रांसवर्सल लाइन होनी चाहिए, यदि क्वेश्चन सोल्व करना है तो क्या होनी चाहिए, ट्रांसवर्सल लाइन। देखो कैसे बनाएंगे, इसको आगे बढ़ा लिया अपन ने, यहां तक बढ़ा लिया, ठीक है, ये पचपन है तो ये कितना हो गया, पच्चीस डिग्री। एक सौ अस्सी में से एक सौ पचपन गया तो पच्चीस डिग्री, एक सौ अस्सी में से एक सौ पचपन गया तो कितना आया, पच्चीस डिग्री। ये वाला कोण कितना हो गया, पच्चीस डिग्री। अल्टरनेट एंगल, अंटर देखो ये पच्चीस है तो ये वाला क्या हो जाएगा, पच्चीस, तो पच्चीस डिग्री आंसर। उतारो इसको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ग्यारह हो गए अपनी, बारहवीं नंबर का क्वेश्चन देखो, बारह। देखो दो समांतर रेखाएं दे रखी है अपन को, ठीक है, ये दो समांतर रेखाएं हो गई, एक इनकी ट्रांसवर्सल लाइन दे रखी है, ठीक है, ये वाला कोण पचास का दे रखा है, ये पचास है, ये वाला एक सौ तीस दे रखा है, बड़ा बना लेते हैं थोड़ा, एक सौ तीस, ये वाला वाई दे रखा है, ये वाला एक्स दे रखा है, A B parallel to C D दे रखा है, ये दे रखा है, ठीक है, और एक्स वाई का मान पूछा है, फाइंड एक्स वाई। देखो ये ट्रांसवर्सल लाइन है, ये पचास का है तो एक सीधी रेखा पे कितने का बनता है, एक सौ अस्सी, तो एक सौ अस्सी में से पचास गया तो ये नीचे वाला कोण कितने का हो गया, 130 डिग्री का। ठीक है, तो x का मान यहाँ से आ गया। वैसे भी देख सकते हो आप संगत कोण प्रॉपर्टी से ये 130 है, नीचे वाली लाइन का नीचे वाला तो ऊपर वाली लाइन का नीचे वाला, ये 130 है तो संगत कोण से ये कितना हो जाएगा 130। और यदि देखो ये 130 है तो देखो शीर्षाभिमुख कोण प्रॉपर्टी से वर्टिकली अपोजिट ये 130 है तो ये y भी क्या हो जाएगा 130, y भी क्या हो गया 130। यही आंसर है, दोनों का आंसर क्या हो गया 130 30। उतारो इसको। तेरहवा क्वेश्चन देखो, तीन समांतर रेखाएं दे रखी है, ये ए बी हो गई, ये सी डी हो गई, ये ई एफ हो गई, इनकी एक ट्रांसवर्सल लाइन दे रखी है। ये वाला कोण एक्स दे रखा है, ये वाला कोण वाई दे रखा है और ये जेड दे रखा है। A B parallel to C D parallel to E F. अब देखो यहाँ से एक्स अनुपात वाई अनुपात जेड दे रखा है तीन अनुपात सात। ठीक है, तो देखो अनुपात दिया रहता है तब कुछ ना कुछ वैल्यू से गुणा करते हैं अपन, तो इसको थ्री एक्स मान लेते हैं, इसको सेवन एक्स मान लेते हैं। अब यहाँ से देखो और पूछा है अपन से X Y Z, X Y Z ये फाइंड करना है अपन को, एक्स वाई जेड फाइंड करना है। एनसीईआरटी का क्वेश्चन है ये, ठीक है ना। अब यहाँ से देखो ये जेड है तो ये वाला कितना हो गया, एक सीधी रेखा पे 180, तो 180 माइनस जेड हो गया ये पूरा कोण। ठीक है, ये संगत कोण हो गया, तो y बराबर 180 माइनस जेड आना चाहिए। ठीक है, संगत कोण ये दोनों बराबर होने चाहिए। यहाँ पे देखो y का मान कितना दे रखा है थ्री एक्स, एक सौ अस्सी माइनस ये जेड का मान कितना दे रखा है सेवन एक्स, ये इधर चला जाएगा, दस एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तो के मान लो, यहाँ पे एक्स दे रखा है तो इसको के मान लो। ठीक है, थ्री के और सेवन के, ये कितना हो जाएगा थ्री के सेवन के, ये दस के हो गया। दस के की वैल्यू एक सौ अस्सी दे रखी है, ये इधर जाके प्लस में हो जाएगा, तो के का मान कितना है यहाँ से अठारह। ठीक है, तो देखो जेड कितना आ जाएगा वाई कितना आ जाएगा, तीन गुना अठारह चौवन डिग्री। और ये जेड कितना आ जाएगा अपना, सात गुना अठारह एक सौ छब्बीस डिग्री। ठीक है, जेड कितना आ गया एक सौ छब्बीस। देखो ये कितना आया, वाई कितना आया चौवन, ये वाला कितना आ गया चौवन, तो ये वाला भी कितना हो जाएगा संगत कोण से चौवन। ठीक है, तो अपना एक्स आ गया चौवन, ये एक्स हो गया, ये वाई आ गया चौवन और ये जेड आ गया एक सौ छब्बीस। यही आंसर है। उतारो इसको, ये अच्छा क्वेश्चन है, एनसीईआरटी में से लिया हुआ क्वेश्चन है, उतारो इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, पंद्रहवें नंबर का क्वेश्चन, सॉरी चौदहवें नंबर का आएगा। चौदह देखो, ये ए बी दे रखा है, ये सी डी दे रखा है, ये वाला बिंदु ओ दे रखा है, ये 120 दे रखा है और ये वाला 130 दे रखा है। ए ओ सी पूछा है, फाइंड कौन ए ओ सी, ए ओ सी ये वाला कोण पूछा है। ठीक है, और अपन को दे रखा है A B parallel to C D, ये दे रखा है और फाइंड ए ओ सी पूछा। देखो ये वैसे मैंने करवा दिया है, इसको क्या कर लेते हैं, आगे बढ़ा लेते हैं, इसको भी आगे बढ़ा लेते हैं। अब मैंने बताया था इन वाले कोणों का सम इस वाले कोने के बराबर होता है। ये 120 है तो ये कितने का बच गया 60, ये 130 है तो ये कितने का बच गया 50। 180 होना चाहिए एक सीधी रेखा पे, इसके एक सीधी रेखा पे 180 होना चाहिए, तो 60 और 50 ये कितने का हो गया 110 डिग्री का। कितने का हो गया 110 डिग्री, 110 डिग्री आंसर है इसका। उतारो इसको। देखो पंद्रहवा क्वेश्चन दे रखा है अपन को, ए बी सी डी ये दे रखा है ए, ये दे रखा है बी, ये हो गया सी, ये हो गया डी, ठीक है। ये ओ बिंदु दे रखा है, ये 110 डिग्री दे रखा है, ये वाला 50 डिग्री दे रखा है, और अपन को पूछा है A O C, find A O C, A O C ये वाला कोण पूछा है, इसको थीटा मान लेते हैं, ठीक है। देखो और दे रखा है अपन को A B parallel to C D, A B parallel to C D दे रखा है और ये वाला कोण पूछा है। देखो ट्रांसवर्सल लाइन बनाने के लिए इसको क्या करते हैं, आगे बढ़ाते हैं। ये 50 तो ये भी कितने का हो गया, 50 का। ये 110 है तो ये देखो एक सीधी रेखा पे कितने का होता है, 180, तो ये वाला कोण कितने का हो गया, 70 डिग्री। 50 त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है, 180। ये 50 हो गया, ये 70 हो गया, कितना हो गया 120, तो ये कितने का बचा, 60 डिग्री का, और ये 60 डिग्री आंसर है, ठीक है। उतारो इसको। देखो सोलहवें नंबर क्वेश्चन, कितने क्वेश्चन हो गए अपने, सोलह। सोलह देखो क्या दे रखा है, ये ए बी दे रखा है, ये सी डी दे रखा है, ये पी, ये क्यू, ये आर, ये क्या दे रखा है, पी क्यू आर। ये वाला कोण अपने को कितने का दे रखा है, 50 डिग्री का। ये वाला कितने का दे रखा है, 127 डिग्री, 127 डिग्री। और दे रखा है A B parallel to C D, ये दे रखा है। और अपन को ये वाला कोण पूछा है, ये वाला कोण, ठीक है। पी क्यू आर फाइंड करना है, कोण पी क्यू आर, ये वाला कोण फाइंड करना है। देखो ये 50 का है तो ये वाला कोण भी कितने का हो जाएगा, 50 का, अल्टरनेट एंगल, तो थीटा का मान यहाँ से कितने का आ जाएगा, सीधा 50 डिग्री आंसर। ये देखो कंफ्यूज नहीं होना है, ये 127 दे रखा है तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और हो सकता है अपने से ये वाला कोण भी पूछ ले, ये, ये अल्फा इसका मान पूछ ले, ठीक है। तो देखो ये है ना 50 का है तो थीटा कितने का हो जाएगा, 50 का, थीटा कितने का हो जाएगा, 50 का, ठीक है। ये 127 है तो ये वाला कोण कितने का हो जाएगा, 180 होता है, 53 डिग्री हो जाएगा, 53, ठीक है। 50 और 53 103, तो अल्फा का मान कितना आ जाएगा, यहाँ से अल्फा का मान आ जाएगा 103 हो गया तो सेवेंटी सेवन, यही आंसर है। ठीक है, ये वाला कोण पूछ ले तो ये तो अल्टरनेट से आ जाएगा, लेकिन ये वाला कोण पूछ ले तब अपन को ये कॉन्सेप्ट लगाना पड़ेगा। ये देखो ये 127 है तो ये तिरपन का हो गया, ये 50 है तो अल्टरनेट एंगल से ये कितना हो गया 50। त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 होता है, 50 और तिरपन 103 हो गई तो ये 77 डिग्री का बच गया। उतारो इसको। देखो सत्तरवें नंबर का क्वेश्चन देखो, सत्तरवें नंबर का क्वेश्चन 16 हो गए अपने, और सत्तरवें नंबर का देखो ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया, ये डी हो गया, ये ई हो गया और ये एफ बिंदु दे रखा है। और दे रखा है अपन को A B parallel to C E, इस वाली के समांतर दे रखी है ये वाली पूरी रेखा, ये वाली और ये वाली समांतर है। ये कोण 30 डिग्री का दे रखा है, 30 डिग्री का। फाइंड ई सॉरी सी कोण सी ई एफ, ये वाला कोण पूछे, ठीक है, ये वाला कोण पूछे, ये वाला कोण 30 डिग्री का दे रखा है। अब देखो कैसे निकालेंगे। और ये कोण दे रखा है एक 70 डिग्री, ये कितने का दे रखा है 70 डिग्री, ये 30 दे रखा है, ये 70 दे रखा है, और ये वाला कोण पूछा है ए बी सी ई के समांतर है। तो देखो कैसे निकालेंगे, ये वाला 70 है, ये दोनों समांतर रेखाएं हैं, ये ट्रांसवर्सल लाइन हो गई, ये 70 है, तो ये वाला कोण भी कितने का हो जाएगा 70 का, कितने का हो जाएगा 70 का। देखो एक सीधी रेखा पे 180 होता है तो ये कितने का हो जाएगा 110 डिग्री, कितना हो गया 110। त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है 180, ये 110 हो गया तो ये कितना बचा 180 माइनस 110 प्लस 30, कितने का बचा ये, ये हो गया 140, 40 डिग्री का बचा ये, ये आंसर है। थीटा का मान कितना आ गया 40 डिग्री। अच्छा क्वेश्चन है ये, देखो ये 70 दे रखा है तो ये देखो संगत कोण हो गए, तो संगत कोण से ये भी कितने का होगा 70 का। एक सीधी रेखा पे 180 होता है तो ये कितने का आ गया 110, ये 30 है, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180, 110, 130 गया, 140 गया, तो ये 40 डिग्री का हो गया। ये, ये आंसर है, उतारो इसको।